इस video tutorial में मैं आपको बताऊंगा आप अपना WhatsApp या WhatsApp Business number कैसे अपने पेज में ऐड कर सकते हैं और साथ ही आप अपने Facebook page पर WhatsApp Button भी ऐड कर सकते हैं, ताकि जब भी कोई आपको Facebook page से कांटेक्ट करे तो डायरेक्टली मैसेज आपके WhatsApp पे आए। हेलो दोस्तों, मैं हूं parveender. इस चैनल पे मैं बात करता हूं digital marketing, SEO, social media, blogging और ऑनलाइन बिजनेस से रिलेटेड टिप्स के बारे में। video स्टार्ट करने से पहले आपसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है, video को लाइक कीजिए और digital marketing videos के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। चलिए video शुरू करते हैं। सबसे पहले आपको अपना Facebook page ओपन करना है। Facebook page ओपन करने के बाद अब settings पे क्लिक कीजिए। आपके लेफ्ट साइड में आपको कुछ सेटिंग्स दिखाई देंगी। थोड़ा नीचे स्क्रॉल कीजिए और WhatsApp पे क्लिक करें। अब आपके Facebook page की connect WhatsApp to Facebook settings open हो चुकी हैं। यहाँ आपको दिखाई देगा कनेक्ट your WhatsApp account और नीचे इसके कुछ बेनिफिट्स हैं जिनको आप रीड भी कर सकते हैं। अब चलिए WhatsApp account को Facebook page से कनेक्ट करते हैं। अब आपको कंट्री कोड के सामने सर्च कंट्रीज पे क्लिक करना है और अपनी कंट्री सिलेक्ट करनी है। कंट्री सिलेक्ट करने के बाद फ़ोन नंबर के सामने आपको अपना WhatsApp या WhatsApp Business number enter करना है और सेंड कोड पे क्लिक करना है। जैसे ही आप सेंड कोड पे क्लिक करते हो, आपके WhatsApp पर आपको एक वेरिफिकेशन कोड मिला होगा जिसे यहाँ डालना है और कंफर्म पे क्लिक करना है। अब आपका WhatsApp Facebook से कनेक्ट हो चुका है, लेकिन without WhatsApp button this is useless. फिलहाल के लिए नोट now पे क्लिक कीजिए। आप अपना WhatsApp number यहाँ चेंज पे क्लिक करके चेंज भी कर सकते हैं। अब बात करते हैं Facebook page पर बटन कैसे ऐड करें। इसके दो तरीके हैं। पहला है आप simply use WhatsApp as page button option को यहाँ से ऑन कर दीजिए, और दूसरा तरीका है Facebook page के होम पर आइए, इसके बाद बटन पर माउस पॉइंटर लेके जाइए। अब आपको एडिट पर क्लिक करना है। आपके सामने add a button to your page popup open होगा। आप यहाँ काफ़ी टाइप के बटन सेट कर सकते हो। फिलहाल के लिए हम WhatsApp button ऐड करना सीखेंगे। WhatsApp button ऐड करने के लिए आपको कॉन्टैक्ट you पे क्लिक करना है और उसके बाद WhatsApp select करना है और नेक्स्ट पे क्लिक करना है। अब स्टेप टू में सेंड WhatsApp मैसेज पर क्लिक कीजिए और सिलेक्ट कीजिए। इसके बाद सेव पर क्लिक करना है और उसके बाद नीचे फिनिश पर क्लिक करना है। अब आपके Facebook page पर WhatsApp button ऐड हो चुका है। चलिए इसको टेस्ट करते हैं। इसके लिए आपको यहाँ थ्री डॉट्स पर क्लिक करना है और व्यू एज पेज विजिटर पे क्लिक करना है। उसके बाद आपको कुछ ऐसा दिखाई देगा। अब WhatsApp button पे क्लिक कीजिए। जैसे ही आप WhatsApp button पे क्लिक करते हैं तो आपको WhatsApp मैसेज करने का ऑप्शन ओपन हो जाता है। सेम आपके मोबाइल के अंदर भी ऐसा ही होगा। वहाँ पे क्या होगा, आपकी जो WhatsApp एप्लीकेशन है वो ओपन हो जाएगी और वहाँ से कोई भी आपको डायरेक्ट WhatsApp पे मैसेज कर सकता है। अगर video अच्छी लगी तो लाइक ज़रूर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।